मक्का के भाव में निरंतर तेजी का रुक बना हुआ है मक्का की किमतों में बहुत भारी भरकम तेजी आई हुई है 2600 से 800 रुपए प्रतिकुंटल तक पहुंच चुका है भाव देश की वीबिन मंडियों में मक्का के ताजा भाव और आगे क्या रहेगा बाजार का रुक आई जान लेते हैं इस वीडियों खरिव की फसल में मक्का का अपना एक अलग महत्वपुनिस्तान है अंतराष्टी स्थर पर इसकी मांग में वरध्य के कारण इसकी किम्तों में तेज़ी आई है गेहूं शर्शो के बाद अब किसान को मक्का से बिलाब मिल रहा है मकका की घहरेलू मांग के साथ है इसकी व्यस्फिक मांग में भी जापा हुआ है इसके कारण बाजार में मक्का कीमते 2200 से 2800 रुपए प्रतिकोंटल तक हो गई है अधिकान समंडियों में इसकी कीमत 2000 रुपए प्रतिकोंटल तो चली ही रही है जबकि मक्का का नियुनतम समर्था मुल्या 1962 रुपए प्रतिकोंटल है मक्का के भाव बढ़ने से किसान कुछ है मक्का की बुवाई जिन्हों की है वो खरीब की फसल में मक्का को बोते हैं लेकिन जहां सिचाय के पर्याप साधन है वहां रब्भी और खरीब की अग्यती फसल के रुप में इसकी खेती की जा रही है मक्का की किमत बढ़ने का प्रमु कारण तो यही बता जा रहा है कि मीडिया रुपूर्ट्स के मताबिक चीन, यूरोप, यूक्रेन और अमेरिका सही दुनिया में मक्का का उत्पादन 2.9 फिस्दी घटा है यानि कि विदेश में उत्पादन कम हो चुका है मक्का का इसे के साथ भारत में भी 2022 में इसका उत्पादन घटने की आसार है इसे से मक्का भाव में तेजी आई है बता दें कि पिछले साल मक्का MSPB से भी कम दामों बाजार में बिका था इसे देखते हुए मक्का उत्पादक किसानों के लिए एक हवर वहत खा से किसान बाजार भाव पर मक्का की बिक्री करते अच्छालाब कमा रहे हैं इस वर्ष तीन दस्मलों एक फिजदी से ज़्यदा कम हो सकता है भारत में मक्का का उत्पादन इसके कारण मक्का की भाव में और भी ज़्यदा उच्छाल देखने को मिल सकता है इस वक्त देश की विविन मंडियों में बहुत सांदर भाव चल रहे हैं जैसे कि महराष्ट के पूरे में 2800 उत्रप्रदेश की कई मंडियों में 2000 से उपर मद्रप्रदेश की भी कई मंडियों में 2000 से उपर यानि ओवराल हर राज्य में 2000 से उपर भाव चल रहे हैं आगे क्या रहेगा मक्का की कीमत में तो इसमें कहा जा सकता है कि MSP से उपर ही रहेगा भाव किसान साथियों करें अच्छी लगए लाइक कमेट से सब्सक्राइब करें धन्यवाद